पिछले वीडियो में आप लोग ने सिखा होगा IEEE 754 standard for 32 bit format for single precision plotting point representation के द्वारा इस वाले question को मैंने solve किया था because example 2 आपका बहुत बार IGNU के BCA MCA में UPTU में DU में अकसर computer organization chapter से में question पूछा गया यह वाला question 0.125 तो वही तरीका होता है 10 step क्या होता है आपका पहला step में हम लोग कोई भी नंबर को binary में convert करते हैं दूसरा normalize form इसका लिखते हैं तीसरा आपका normalize result जो होता है इसको IEEE 754 32 bit format single precision form में represent करते हैं आप लोगोंने मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा है तो वहाँ पर जाके आप देख सकते हो यहाँ पर मैं यह वाला question को solve करूँगा बहुत ही simple है तो करना क्या है पहला इसको binary में convert करना है ठीक है आपने लिख दो simple 0.125 को binary में convert करेंगे binary का conversion का video मैं फिर से बूर रहा हूँ मेरे playlist में आपको जाके मिल जाएगा मैं यहाँ पर बता जेता हूँ फिर से आप लोगो बट मेरे playlist में जाके आप लोगो देख लो ठीक है point वाला section है इसको convert करना है binary में तो 2 से multiply करेंगे तो answer आएगा आपका 0.250 अब फिर क्या करना है 0.250 को multiply करना है again 2 के साथ तो answer क्या आएगा आपका 0.500 अब फिर से 0.500 को multiply करेंगे 2 के साथ तो आपका answer क्या आएगा 1.000 ऐसे लिक देता हूँ ठीक है 1.000 तो आपका 0.125 का binary conversion आपका क्या हो गया 001 .001 ठीक है यह आपका binary conversion हो गया मैं फिर से बोल रहा हूँ आप मेरे playlist में जाके देख सकते हो ठीक है second step में क्या करना है बस आप देखो यह जो point है point के आपका left side में तो कुछ नहीं है ठीक है पिछला जो question था उसमें left side में हम लोगों ने put किया था होगे तो चलेगा यह आपका second step हो गया बट हाँ और multiply करना है 2 के power minus 3 से 2 के power minus 3 से अब आप लोग पूछो के 2 के power minus 3 से क्यों multiply करना है क्योंकि यह point है 3 खाशे के बाद आ रहा है एक दो तीन ठीक है अगर यह वाला point में left side में ले जाता अगर left side में कोई number होता तो left side में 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 ले जाता तो जहां तक ले जाता 2 के power positive number से में multiply करता हूँ ठीक है positive number वाला question आप मेरे playlist में जाकर देख सकते हो वहाँ पे आप लोग को मिल जाएगा ठीक है second step में मैंने क्या किया इसे normalized form में लिख लिया अब हमारा बच गया third step क्या बच गया third step copy करता हूँ इसे ठीक है यहाँ पे paste कर दो third step में क्या होता है मैंने पहले भी बोला था यह अइसा table बनाना है आप लोग को पहला क्या होता है sin bit होता है दूसरा होता exponent तीसरा होता है mantissa sin bit तो की positive number है तो हम लोगोंने sin bit का लिखेंगे आपे 0 लिखेंगे exponent क्या होता है 127 में जितना भी यह power होता है उसे हम लोग plus करते हैं तो exponent में 127 में हम लोगो plus करेंगे number क्या है आपका power minus 3 है minus 3 है ठीक है तो क्या हो जाएगा आपका 124 हो जाएगा 124 हो जाएगा ठीक है और पहले 124 को हम लोग यहाँ पे फिर से बाइंदरी में कनफर्ट हम लोग को करना पड़ेगा ठीक है 124 को 124 124 को हम लोग 2 से डिवाइड कर रहे हैं किसे कर रहे हैं 2 से डिवाइड कर रहे हैं तो क्या हो गया आपका 62 यहाँ पर आ गया आपका रिमेंडर बचा 0 ठीक है फिर 2 से डिवाइड कर रहे हैं तो 31 रिमेंडर बचा आपका 0 फिर आपका आगया 15 रिमेंडर बचा 1 फिर आगया आपका 7 तू जा 14 7 रिमेंडर आपका 1 फिर आगया 2 3 जा 6 रिमेंडर बचा आपका 1 टू टू जा वन रिमेंडर बचा आपका टू अन जा टू सौरी टू अन जा टू रिमेंडर बचा आपका वन ठीक है जो आपका 124 का आपका binary conversion क्या हो गया एक दो तीन चार पांच पांच बार वन है फिर जीरो जीरो है फिर आपका 00 ठीक है साइन बीट तो मैंने पहले ही वहला साइन बीट आपका 0 है ठीक है और यह होगे आपका exponent TTA किया होती है point के बाद बहला number point के बाद मानेmayın तो ऐसे हैं दो नंबर दिया दो और.. ओसे हैं दो शुननी को माने दो 0 को ले लिया था ठीक है तो यहां भी आप लोग क्या करोगे चुकि मैं टीसे आपके आपको यहाँ पे ताईस बीट का लिखना है तो ताईस बार आपको जिरो लिखना होगा यह बार आप काउंट कर लोगे फिर से मैं काउंट कर लेता हूँ 1234567891011121314151617181920222223 ठीक है यह आपका अंसर हो गया साइन बिट 0 यह आपका तैस बीट का हो गया यह आपका देखो 7 बिट है तो यहाँ पी क्या करेंगे आगे में एक शून लगा देंगे ठीक है यह भी हो गया 8 bit का यह होगी आपका 1 bit का sign bit तो है ही हमें फिर से बताता हूँ मैंटी सा क्या होता है point के बाद वाला भाग point आप देख रहे हो यह जो point है point के बाद वाला भाग मैंटी सा कलाता है यह वाला नहीं यह वाला भाग मैंटी सा कलाता है ठीक है पॉइंट के बाद वाला भाग आता है meantisa का लाता है तो यही है चुकि यहां पर मैंटि साब का 23 bit का होता है तो मैं यहां पर 23 नमबर लिखा है 23 बार मैंने यहां पर 0 लिख दिया अगर कोई नमबर होता तो आप लोग है कोई नमबर को लिखते पिछला वीडियो में आप देखोगे पॉइंट के बाद नंबर है तो आप यह नंबर में ने मैंसन किया हुआ है ठीक है कोई भी डाउट है आप मुझे मेल कर सकते हो वाटसब कर सकते हो ठीक है मैं फिर से बोल रहा हूँ इसको solve करने का तीनी step होता है binary में convert करो normalized form में लिखो उसके बाद IEEE format में represent कर दो ठीक है जल्दी मिलता है एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद करने कर दो गई दो प्रेश वे लिए कर दिए शरा भाटस पुल के आप में खग कर दो अगक कर दो अगक में वाटसबगा